जैसा आप यहाँ पर नाम देख रहे हैं, हेनरी फेयोल। इससे ठीक पिछली वीडियो में हमने बात की थी एफ डब्ल्यू टेलर की। तो एफ डब्ल्यू टेलर का जो योगदान था प्रबंध में, उसके सारे बारे में हमने बात की, इसके संबंध में क्वेश्चनों के बारे में बात की, क्वेश्चन किस तरह से बन सकते हैं। आज हम बात करते हैं हेनरी फेयोल के योगदान की प्रबंध में, और इनसे संबंधित हम क्वेश्चनों की भी इसमें बात करेंगे, क्वेश्चन कैसे कैसे बनेंगे और क्वेश्चन किस तरह से टीजीटी, पीजीटी या अन्य कॉमर्स की परीक्षा में ऑप्शनल वाले क्वेश्चन आ सकते हैं। तो हेनरी फेयोल के बारे में बात यहाँ पर है, तो यहाँ से शुरू है। हेनरी फेयोल 1841 में फ्रांस के एक मध्यवर्गीय परिवार में पैदा हुए थे। यहीं पर हमारा एक क्वेश्चन बन जाता है कि हेनरी फेयोल का जन्म किस वर्ष हुआ था। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन किस वर्ष 1841 में हुआ, एक क्वेश्चन। दूसरा, दूसरा क्वेश्चन यहाँ बन जाता है, हेनरी फेयोल का जन्म किस देश में हुआ, तो देश का नाम फ्रांस। दो क्वेश्चन यहाँ पर ये बन जाते हैं। इसके बाद बात आती है खनन यांत्रिकी में डिग्री प्राप्त करने के पश्चात। खनन यांत्रिकी में यानी इन्होंने जो डिग्री प्राप्त की खनन यांत्रिकी में प्राप्त की थी, ये भी प्रश्न बन जाता है इन्होंने किस क्षेत्र में एजुकेशन प्राप्त की, तो इनका क्षेत्र खनन यांत्रिकी का था। इसके पश्चात यानी डिग्री प्राप्त करने के पश्चात 1860 में एक खनन कंपनी में एक अभियंता के पद पर नियुक्त हुए। 1860 में खनन कंपनी में अभियंता के पद पर ये नियुक्त हुए, ये भी क्वेश्चन बन जाता है। 1881 में वह कंपनी के प्रबंध निदेशक बने। 1881 में एक प्रबंधक के पद पर कार्य करते करने से इन्हें प्रबंध की विभिन्न समस्याओं का सामना करना पड़ा और उन्होंने उन कारणों की खोज की जिन पर किसी व्यवसाय की उन्नति निर्भर करती है। एक चीज़ आपने सुनी भी होगी, पढ़ी भी होगी, आवश्यकता ही विकास की जननी होती है। वही काम यहाँ भी हुआ है। जब ये प्रबंध निदेशक बने तो इन्हें प्रबंध में जो भी समस्या आई उनको लेकर के इन्होंने शोध किया। उन्होंने उन्होंने प्रशासन या प्रबंध के चौदह सिद्धांतों का प्रतिपादन किया, जो कि सर्वव्यापी सिद्ध हुए। एफ डब्ल्यू टेलर ने भी चौदह सिद्धांत दिए थे और इन्होंने भी अपने चौदह सिद्धांत दिए थे। कुछ सेम है और कुछ अलग हैं। अब फेयोल का योगदान मैनेजमेंट में इनका जो योगदान था वो योगदान देखें, इन्होंने योगदान के लिए क्या किया। प्रबंध के क्षेत्र में फेयोल के मुख्य योगदान निम्नलिखित हैं। पहला, आ औद्योगिक संस्थाओं की क्रियाओं का विभाजन। अब इन्होंने जो विभाजन किया, तकनीकी क्रियाएं, अब तकनीकी क्रियाओं में उत्पादन, निर्माण एवं व्यवस्था को रखा। वाणिज्यिक क्रियाएं, इसमें क्रय विक्रय तथा विनिमय को रखा। वित्तीय क्रियाएं, इसमें पूंजी की तलाश एवं उसका सर्वोत्तम उपयोग रखा। सुरक्षा संबंधी क्रियाएं, इसमें बीमा को रखा। लेखांकन क्रियाएं, इसमें स्टॉक का लिया जाना, चिट्ठा तैयार करना, लागत लेखे रखना तथा सांख्यिकी आंकड़े तैयार करना। स्टॉक जो लिया है इसको स्टॉक को लिखा जाने से मतलब है। नंबर छः, प्रबंधकीय क्रियाएं, और प्रबंधकीय क्रियाओं में जो रखा नियोजन, संगठन, आदेश, समन्वय तथा नियंत्रण। इससे संबंधित प्रश्न अब यहाँ पर बन सकते हैं कि हेनरी फेयोल ने प्रबंधकीय क्रियाओं में किस किस को रखा। ऑप्शन चार दे सकते हैं या तीन दे दिए उनने, नियोजन, संगठन, आदेश, और डी ऑप्शन दे दिया उपरोक्त सभी, तो राइट आंसर उपरोक्त सी हो जाएगा। ऐसे ही हर चीज़ के बारे में तकनीकी क्रियाओं में ये दे सकते हैं कि हेनरी फेयोल ने तकनीकी क्रियाओं में किसको रखा, तो उत्पादन, निर्माण और व्यवस्था। कोई एक ऑप्शन हो सकता है तो एक को हमें राइट करना है, तीन ऑप्शन सही हैं तो लास्ट में ऑप्शन ज़रूर ये देगा कि इनमें सभी या उपरोक्त सभी, तो सभी वाला ऑप्शन हमें राइट करना होगा। ये हमारी आ की बात हो गई। आ के बाद अब आ के अंदर इतने रखे गए थे, आ के अंदर ये छह गए। इसके बाद बा की बात आई, सामान्य प्रबंधकीय ज्ञान की आवश्यकता पर विशेष बल देना। सा में रखा प्रबंध के कार्यों का वर्णन, प्रबंध के जो कार्य हैं इसका विभाजन इसमें किया गया। तो प्रबंध के कार्यों का प्रतिपादन सन 1916 में, सन को हमें बहुत ध्यान रखना है, सन 1916 में सर्वप्रथम हेनरी फेयोल ने ही किया था, जो निम्न प्रकार था। इन्होंने इसका बंटवारा किया, नियोजन, संगठन, निर्देशन, समन्वयन और नियंत्रण।
ये इन्होंने पांच प्रकार से कार्यों का विभाजन किया, प्रबंध के कार्यों का। तो ये भी प्रश्न यहाँ पर बनता है इनका कि हेनरी फेयोल ने प्रबंध के कार्यों को कितने प्रकार से विभाजित किया, तो इसमें संख्या भी दे सकता है। अब संख्याओं में हमें देखना है कि इसमें संख्या जो है वो है पाँच, तो पाँच वाले को ही हमें राइट करना होगा, बाकी और ऑप्शन चाहे कुछ भी हो। और ये भी हो सकता है कि इसमें वर्ष पूछ ले कि हेनरी फेयोल ने प्रबंध के कार्यों को का प्रतिपादन किस सन में किया, तो कि किस वर्ष में या सन में किया, तो वो उन्नीस सौ सोलह में, ये हमें ध्यान रखना है। इनके नाम भी दे सकता है, नियोजन, संगठन, निर्देशन, समन्वय और नियंत्रण। तो ये हमें मालूम होना चाहिए। ये हो गया हेडिंग शाह। इसके बाद द हेडिंग आता है, द है प्रबंध के चौदह सिद्धांतों का प्रतिपादन करना। ये चौदह जो सिद्धांत थे, अब चौदह सिद्धांत दो लोगों के हो गए, एफ डब्ल्यू टेलर और फेयोल, दोनों लोगों के। पहला है कार्य वितरण, अधिकार एवं उत्तरदायित्व, कार्य में अनुशासन, आदेशों में एकता, निर्देश की एकरूपता, व्यक्तिगत हितों की अपेक्षा, सामान्य सिद्धांतों की अधीनता, कर्मचारियों की पारिश्रमिक, केंद्रीयकरण, पदाधिकारी संपर्क श्रृंखला, व्यवस्था, समता, कर्मचारियों का कार्यालय में स्थायित्व, पहल का सिद्धांत, सहयोग। तो ये हमें याद होना जरूरी है। इसके बाद बात आती है दलीय मोर्चा की, और इसी में से क्वेश्चन भी बन जाती हैं कि ये किसके द्वारा दिए गए हैं या सिद्धांत कितने दिए गए हैं, ये क्वेश्चन यहीं पर बन जाते हैं। <clears throat> अब यह आता है दलीय मोर्चा, क्योंकि किसी भी चीज़ को कंट्रोल करना है तो एक मोर्चे की ज़रूर आवश्यकता होती है। वो यहाँ पे भी एक मोर्चा है जिसको नाम दिया गया है दलीय मोर्चा। अब दलीय मोर्चा है ये, यह केवल श्रेणीबद्ध संगठन में स्तर फांदने की आवश्यकता को प्रकट करता है। हालांकि फेयोल औपचारिक संगठन पर बल देते थे, फिर भी वह पद सोपान और अपवाद के खतरों के प्रति सचेत हैं। अधिकार की क्रमिकता से, क्रमिकता बहुत जरूरी है, तो अधिकार की क्रमिकता, क्रमिकता का मतलब है ऊपर से नीचे की ओर, नीचे से ऊपर की ओर या बाएं से दाएं की ओर, मतलब क्रम होना चाहिए। क्रमिकता से बिना किसी कारण दूर होना एक गलती है, पर इससे भी अधिकतम गलत उसे बनाए रखना है जब व्यवसाय को विनाश की शुरुआत हो जाए।
तो फ्योल इस समस्या का निम्नांकित आकृति से जो इन्होंने एक ये चार्ट दिया है इस तरह से, ऊपर आप बिंदु देख रहे हैं आ, मुख्य शीर्ष हो गया आ। तो आप यहाँ पर देखते हैं, देख रहे हैं संपर्क जो आपको यहाँ से देख रहे हैं, बा से सा, दा से पा, पा से ये, इस तरह से ये इनके संपर्क वाली बात है। ये सीधे सीधे संपर्क यहाँ से कर सकते हैं। देखें इसको, फेयोल की व्यवस्था में दा नामक अधिकारी, जैसा आपको यहाँ पर दिख रहा है, दा नामक अधिकारी पा नामक अधिकारी सीधा संपर्क स्थापित कर सकता है। या नामक अधिकारी, तो ये हो गया, या नामक अधिकारी सीधे दा से संपर्क स्थापित कर सकता है, यानी इस तरह से ये हो जाएगा। अर्थात यह संपर्क आड़ा या तिरछा या सीधा किसी भी प्रकार का हो सकता है। तो संपर्क होना है, संपर्क किसी भी तरह से हो लेकिन हो जरूर। फ्योल सुझाव देते हैं कि प्रबंधकों में निम्नलिखित गुण होने चाहिए। कौन-कौन से गुण प्रबंधक के अंदर होने चाहिए? सबसे पहला गुण यहाँ पर दिया गया है भौतिक। अब भौतिक में क्या है? भौतिकता में जो आता है स्वास्थ्य, शक्ति और सुंदरता। मानसिक, तो मानसिक में आता है समझना, सीखना, इन दोनों की क्षमता होनी चाहिए समझने की और सीखने की। विवेक, मानसिक स्फूर्ति और अनुकूलता। शिष्टाचार, शिष्टाचार में जिम्मेदारी को स्वीकार करने की क्षमता और अनुकूलता होनी चाहिए। शिष्टाचार बाकी सब लोग जानते ही हैं, समझते हैं। सामान्य शिक्षा, सामान्य शिक्षा जिस कार्य को हम कर रहे हैं उस कार्य के बारे में हमें सामान्य ज्ञान अच्छे से होना चाहिए, उसके बारे में हमें सामान्य जानकारी की रहनी चाहिए। विशिष्ट ज्ञान है, ये सामान्य ज्ञान हो गया। विशिष्ट ज्ञान तो जो भी कार्य कर रहे हैं उसके विशेष ज्ञान की भी हमें आवश्यकता रहती है, उनकी जानकारी होनी चाहिए। जैसे कि सिद्धांत हैं तो सिद्धांतों की जानकारी हमें होना चाहिए। अनुभव है तो अनुभव सब जानते ही हैं। अनुभव जो है जितना हम कार्य में घुसेंगे उतना अनुभव होता है। और प्रबंध में जो शोध है, शोध कोई अनुभव, महत्वपूर्ण अनुभव माना जाता है। अब इनकी पुस्तकों के बारे में बात करते हैं तो इनकी जो पुस्तकें हैं, जो प्रमुख पुस्तकें इन्होंने लिखी हैं वो हैं फ्योल द्वारा, जो फ्योल द्वारा रचित पुस्तकें हैं उनकी बात हम कर रहे हैं। यहाँ पहली इनकी जो पुस्तक है, प्रमुख पुस्तक है 1916 में सामान्य और औद्योगिक प्रबंधन है। 1923 में फिर इन्होंने एक पुस्तक लिखी जो कि तैयार हो गई थी 1923 में, सत्ता में प्रशासनिक सिद्धांत। तो इस तरह से हेनरी फेयोल के ये योगदान है और इन्हीं से संबंधित क्वेश्चन आ जाते हैं। अब हेनरी फेयोल से संबंधित ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि सामान्य और औद्योगिक प्रबंधन किसकी पुस्तक है, किसके द्वारा रची गई है, या इसके लेखक कौन है, इसके निर्माता कौन है? तो इसके निर्माता हेनरी फेयोल। प्रश्न ये भी आ जाता है कि ये पुस्तक किस वर्ष में लिखी गई, तो ये पुस्तक जो है 1916 में तैयार हुई, इसका प्रकाशन हुआ। प्रश्न ये भी आ जाता है कि फेयोल द्वारा 1916 में रचित पुस्तक का नाम बताइए। दो चार पुस्तकों के नाम दे दिए जाएंगे, उसमें से हमें पुस्तक का नाम देखना है। इसके बाद है इसी तरह का क्वेश्चन के सत्ता में प्रशासनिक सिद्धांत, ये पुस्तक किसके द्वारा रचित है? तो हेनरी फेयोल। किस वर्ष में? तो 1923 में। अगर ये प्रश्न आ जाए, इसी तरह से भी आ जाता है, हेनरी फेयोल द्वारा रचित 1923 में पुस्तक का नाम बताइए। तो दो तीन पुस्तकों के नाम दे दिए जाएंगे, तीन के तीन के चार के भी हो सकते हैं, और चौथा ऑप्शन ये भी हो सकता है इनमें से कोई नहीं। तो जैसा भी है इस तरह से हमें इसको देखना है। तो हेनरी फेयोल के बारे में बात हो गई। आगे जो हम बात करेंगे वो करेंगे एल्टन मेयो के बारे में।